Class 11 chapter number 20 geometric progression RD Sharma exercise 20.3 का एग्जाम्पल नंबर 17 है। Find the sum of the products of the corresponding terms of the sequence. ठीक है, क्या बोल रहा है आपको, क्या फाइंड करना है आप वो पहले पता कर लो। हमें क्या फाइंड करना है, sum of the product of the corresponding term. Corresponding terms का प्रोडक्ट का मतलब क्या होता है, मतलब जैसे आप देखो ये दो सीक्वेंस है, आपके पास दो सीक्वेंस है ना, आप इनको पहले लिखो एक बार। तो आपको क्या निकालना है, product, sum of the product of corresponding term. मतलब ये यहाँ से यहाँ तक क्या बोल रहा है मैं आपको बताता हूँ। देखो कॉरस्पॉन्डिंग टर्म्स का प्रोडक्ट मतलब कि अगर हम इस सीक्वेंस का फर्स्ट टर्म लें तो इधर से भी हमें इस सीक्वेंस का भी फर्स्ट टर्म लेना है और उन दोनों मतलब प्रोडक्ट, ठीक है, मतलब इस सीक्वेंस का फर्स्ट टर्म का प्रोडक्ट इस सीक्वेंस के फर्स्ट टर्म से, ये कहलाता है कॉरस्पॉन्डिंग टर्म। मतलब इधर से अगर हमने फर्स्ट टर्म लिया तो इधर से भी फर्स्ट टर्म लेना है, that is it. ठीक है, तो हमें क्या चाहिए, हमें इन दोनों का product two into one twenty eight, फिर सम, हमें इनका सम करना है करस्पॉन्डिंग टर्म्स का प्रोडक्ट फोर इंटू थर्टी टू, इन दोनों का प्रोडक्ट, इन दोनों का प्रोडक्ट, इन दोनों का प्रोडक्ट, इन दोनों का प्रोडक्ट और इन दोनों का प्रोडक्ट, कुछ ऐसा। ठीक है, four into thirty two plus eight into eight plus sixteen into two plus thirteen into one by two, thirty two into one by two, that is it. ठीक है, तो आपको सम करना है बस। ये तो आप बोलोगे ये तो हम ऐसे ही कर देंगे, इसमें जीपी क्या लगाना है, नहीं, लेकिन फिर भी आप लगा लो, हो, हो तो जाएगा, ऐसे भी हो जाएगा, कोई नहीं है, ज़्यादा बड़ा नहीं है हमारे पास, लेकिन हम जीपी पढ़ रहे हैं तो जीपी लगा लेते हैं। इसको मल्टीप्लाई करोगे ये हो जाएगा टू फिफ्टी सिक्स, ये हो जाएगा वन ट्वेंटी एट, ये हो जाएगा सिक्सटी फोर, ये हो जाएगा थर्टी टू और ये हो जाएगा सिक्सटीन। ठीक है, आप ध्यान से देखो तो ये जो सीरीज है वो जीपी में है। आप इन दोनों को डिवाइड करो, वन ट्वेंटी एट अपॉन में two fifty six, second term को फर्स्ट टर्म से डिवाइड करा, क्या आया वन अपॉन टू। इसी तरह से आप इन दोनों को डिवाइड करोगे थर्ड टर्म को सेकेंड टर्म से करा सिक्सटी फोर अपॉन में वन ट्वेंटी एट, ये फिर पीछे रह गया वन बाई टू। इसी तरह से इन दोनों को करा सिक्स थर्टी टू अपॉन में सिक्सटी फोर, फिर पीछे रह गया वन बाई टू, ठीक है। इन दोनों को करा तो सिक्सटीन अपॉन थर्टी टू, पीछे रह गया वन बाई टू। तो अब देख रहे हो रेशियो सेम आ रहा है, रेशियो सेम आ रहा है तो किसमें हो जाएगा, सीरीज जीपी में हो जाएगा। तो ये जो सीरीज है वो जीपी में है। तो अब जीपी का सम का फॉर्मूला लगा दो। जीपी का सम का फॉर्मूला क्या होता है, A R raise to power N minus one upon में आर माइनस वन। तो अब देखो यहाँ पर ए क्या है, ए होता है फर्स्ट टर्म, फर्स्ट टर्म है टू फिफ्टी सिक्स, आर होता है कॉमन रेशियो, कॉमन रेशियो क्या है वन बाई टू, एन अब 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 एन कितना आप देखो one two three five, five terms है ना, तो एन फाइव है, ठीक है। यहाँ पे रिप्लेस कर दो तो ये हो जाएगा two fifty six R raise to power N one upon two whole raise to power five minus one upon में one upon two minus one, ठीक है। अब आप देखो ये हो जाएगा टू फिफ्टी सिक्स, यहाँ पे बनेगा one upon two raise to power five minus one upon one by two minus one minus one by two, minus को आप ऊपर मल्टीप्लाई करोगे तो ये हो जाएगा one minus one upon two raise to power five upon में वन बाई टू। एलसीएम ले लो तो ये हो जाएगा टू फिफ्टी सिक्स, आप एलसीएम लोगे तो ये हो जाएगा two raise to power five minus one upon में two raise to power five upon में वन अपॉन टू। इससे इसको कैंसिल करो ये फोर हो जाएगा, और two raise to power four से इसको कैंसिल करोगे ये basically two raise to power eight होता है, ठीक है। तो two raise to power eight और नीचे है two raise to power four, two raise to power eight upon में two raise to power four ही बचेगा, मतलब फाइनली थर्टी टू रहे, फोर बचना था ना तो सिक्सटीन बचेगा, ठीक है। तो ये हो जाएगा सिक्सटीन, ये हो गया thirty two, two raise to power five thirty two, ये हो जाएगा सिक्सटीन इंटू थर्टी वन। तो थर्टी वन को आप सिक्सटीन से मल्टीप्लाई कर लो, ये बनेगा six, six into three eighteen, six eighteen, six nine four, four nine six, four nine six हो जाएगा, ठीक है। नेक्स्ट हम आगे बढ़ते हैं। नेक्स्ट एग्जाम्पल नंबर एटीन है, if S1, S2, S3 be respectively the sum of n, 2n and 3n terms of a GP, prove that S1 into S3 minus S2 which is equal to S2 minus S1 का होल स्क्वायर।
क्या बोल रहा है फिर से पढ़ो। If S one and S two, if S one and S S one, S two and S three be respectively the sum of n, two n and three n terms of a GP. S N, S मतलब S one, S two, S three क्या डिनोट कर रहा है? एस वन डिनोट कर रहा है एन टर्म्स तक का सम को, एस टू डिनोट कर रहा है टू एन टर्म्स तक का सम को, और एस थ्री डिनोट कर रहा है थ्री एन टर्म्स तक का सम को। ठीक है, ठीक है, और फिर हमें ये प्रूफ करना है। और याद रहे सम किसका, एक जीपी का। ठीक है, तो जीपी का सम का फॉर्मूला क्या होता है? एन टर्म्स तक का सम का फॉर्मूला को हम डिनोट करते हैं, मतलब एस टर्म तक का सम का फॉर्मूला होता है A into R raise to power N minus one upon में आर माइनस वन। तो अब देखो एस एन डिनोट कर रहा है एन टर्म्स तक का सम को, यहाँ पे हम बेसिकली एस एन डिनोट करते हैं ना एन टर्म्स तक का सम। यहाँ पे क्वेश्चन पे क्या बोला है, एस वन डिनोट कर रहा है एन टर्म्स तक का सम को, तो एस वन क्या हो जाएगा, एस वन हो जाएगा ये A R raise to power N minus one upon में R minus one. Next S two, S two denote कर रहा है टू एन टर्म्स तक का सम, तो टू एन टर्म्स तक का सम में क्या होगा, अब देखो एन के जगह क्या आ जाएगा, टू एन आ जाएगा। यहाँ पर क्या आता है कि आप कितनी नंबर ऑफ टर्म्स तक का सम चाहिए आपको, वहाँ पे हम ये यहाँ पे रिप्लेस करते हैं। ठीक है, तो हमें टू एन टर्म्स तक का सम चाहिए तो हम टू एन रिप्लेस करेंगे, तो A R raise to power two N minus one upon R minus one. इसी तरह से एस थ्री क्या हो जाएगा, एस थ्री जो है वो थ्री एन टर्म तक का सम है, तो एन के जगह थ्री एन रिप्लेस कर दो, दैट इज इट। आप ले लो एच एल एच एस को, आप लेकर चलो। एल एच एस है S one into S three minus S two, S one, S one है A R S to power N minus one upon R minus one. S three, S three है A R S to power three N minus one upon में आर माइनस वन माइनस ये हो जाता है A R S to power two N minus one upon में R minus one S two. अब देखो A R minus one, A और आर माइनस वन दोनों में कॉमन, मतलब कॉमन है, आप इसे कॉमन कर लो, A R minus one common है, तो ए आर माइनस वन बाहर आएगा, तो A square R S to power N minus one upon में आर माइनस वन का होल स्क्वायर। अंदर के पीछे क्या रह जाएगा, ये रह जाएगा R S to power three N minus one minus R S to power two N minus one, A square R minus one का whole square R S to power N minus one, यहाँ पे ओपन करो तो ये हो जाएगा R S to power three N minus one minus R S to power two N plus one, तो ये वन से ये वन कैंसिल हो जाएगा। ठीक है, तो ये हो जाएगा ए स्क्वायर अपॉन में आर माइनस वन का होल स्क्वायर R raise to power n minus one. अब आप देखो ये हो जाएगा r raise to power three n minus r raise to power two n, r raise to power three n minus r raise to power two n. अच्छा ठीक है, तो a square r raise to power n minus one upon में आर माइनस वन का होल स्क्वायर। तो अब देखो यहाँ पर r raise to power two n common हो जाएगा, पीछे रह जाएगा r raise to power n minus one. अब हम देखो इनमें से आप r raise to power two n common करो, पीछे रह जाएगा r raise to power n minus one, ये रहेगा ना, तो ये हो जाएगा a square r raise to power two n, ये हो जाएगा r raise to power minus n का होल स्क्वायर अपॉन में आर माइनस वन का होल स्क्वायर। ठीक है, इसे आप रिलेशन वन सपोज कर लो। एंड अब आप आर एच एस को सॉल्व करो एक बार। अब देखो इससे ज़्यादा हम नहीं सॉल्व कर पाएंगे इसे, ठीक है, तो इसलिए हमने इसे यहाँ पे ही छोड़ दिया और अब हम आर एच एस सॉल्व कर रहे हैं। S two minus S one का whole square, S two, S two क्या है, एस टू है a r raise to power two n minus one upon r minus one minus S one है a r raise to power n minus one upon में आर माइनस वन का होल स्क्वायर। अब देखो ए आर माइनस वन को आप बाहर कर सकते हो। अब देखो बाहर आएगा तो ये अपनी पावर लेकर आएगा ना, तो बाह-, बाहर में क्या है टू, तो ये हो जाएगा ए स्क्वायर अपॉन में आर माइनस वन का होल स्क्वायर, अंदर रह जाएगा r raise to power two n minus one minus r raise to power n minus one का whole square, a square upon r raise to power minus whole square r raise to power two n minus one minus r raise to power n plus one, ये वन से वन कैंसिल। अब देखो r raise to power n common हो जाएगा, तो r raise to power n बाहर आएगा तो अपने पावर लेकर ही आएगा, तो ये हो जाएगा कुछ ऐसा r raise to power two n और अंदर रह जाएगा r raise to power n minus one का होल स्क्वायर। तो आप देखो रिलेशन वन एंड टू से देखो, तो hence from one and two क्या हो जाएगा is equal to R S S, proof हो गया। ठीक है, तो आप देख लो एक बार, फिर हम आगे बढ़ते हैं।
Next example number 19 है, if S be the sum of P the product and R the sum of the reciprocals of n terms of a GP, let S be the sum of the product and R be the sum of the reciprocal of n terms of a GP. Prove that S upon में R whole raised to power n equal to P square. Let S be the sum, P the P be the product. शायद ये कहना चाह रहा है, मुझे हिसाब से B रह गया, मैं एक बार चेक कर लेता हूँ तो शायद के बाद में कोई इशू ना आ जाए। तो चलो हमने सॉल्व करा और फिर दिक्कत आ गई। If S be the sum, अच्छा यहाँ पे कुछ ऐसा है, हाँ P the product, ठीक है। तो अब देखो S जो है वो सम है, P जो है वो प्रोडक्ट है और R जो है उस सम है उस जीपी का रेसिप्रोकल करने पर, reciprocal of n terms of a GP, मतलब n terms तक का सम S है। S क्या डिनोट कर रहा है, सम को डिनोट कर रहा है, ठीक है भैया। P किसको डिनोट कर रहा है, प्रोडक्ट को डिनोट कर रहा है, और R किसको डिनोट कर रहा है, R denote कर रहा है रेसिप्रोकल, सम ऑफ रेसिप्रोकल को, ठीक है। अब आप देखो जीपी होती क्या है, जीपी कैसी होती है, ऐसी होती है ना, A, A R, A R square, A R cube और एन टर्म्स तक, तो ये हो जाएगा ए आर एस पर एन माइनस वन, इन सारे का सम एस है, A, A R, A R square and up to so on A R raise to power N minus one का सम एस है। सम क्या होता है, सम तो हमें पता ही है ना, इसका तो फॉर्मूला हमारे पास होता ही, A R raise to power N minus one upon में आर माइनस वन, यही होता है एस। पी होता है प्रोडक्ट, मतलब पी है इनका product, A into A R into A R cube up to so on A R raise to power N minus one. और मैंने, अगर आपको याद हो ना, तो मैंने इसका प्रोडक्ट कराया था, ये होता है, क्या होता है, हम्म, हाँ ये होता था A N R raise to power यहाँ पे बीच में ए आर स्क्वायर छूट गया, one plus two plus three and up to so on n minus one. अब देखो आपको पता तो है ना सम ये होता है, इसका तो मैंने आपको प्रूफ करा ही दिया था। अब मुझे एग्जैक्टली याद नहीं आ रहा है कि मैंने कराया था कि नहीं, शायद कराया था, मैं प्रोडक्ट वाला भी कराया था। अगर नहीं कराया तो आप देख लो एक बार। आपको किनका इन सारे का प्रोडक्ट करना है ना, A into A R into A R square into A R cube and up to so on A R raise to power n minus one. तो आप पहले इन ए को अलग अलग कर लो। और ये कितने ए हैं भैया, ये ना एन टाइम्स है। कैसे पता करा आपने अपने, अब देखो वन टू, देखो आर की पावर जीरो के लिए एक ए, आर की पावर, अच्छा आप पहले इसको हटा दो। अब देखो आर की पावर वन के लिए एक ए, आर की पावर टू के लिए एक ए, आर की पावर थ्री के लिए एक ए, आर की पावर एन माइनस वन के लिए एक ए, ठीक है। तो ये टोटल कितने हो गए, एन माइनस वन और एक ये था तो एन हो गया ना। ये टोटल कितने टाइम्स हो गया, एन टाइम्स हो गया। और इसी तरह से when bases are same powers are added, तो आर की पावर सारे को ऐड कर दो, one plus two and up to so on n minus one. अच्छा अगर कहीं पे ऐसा रहे two into two into two into two into two, तो हम इसको लिख सकते हैं ना two raise to power five, ऐसा लिख सकते हो, तो हम इसको लिख सकते हैं ए रेस टू पावर एन, और ये हो जाएगा आर। अब देखो one plus two plus three plus up to so on n n n minus one क्या होता है, ये होता है n minus one into n minus one plus one upon में टू, ये होता है। अगर आपको डायरेक्टली फॉर्मूला नहीं पता तो आप देखो ये क्या एपी में है ना, एपी में है two minus one one, three minus one one, difference same है तो एपी में है। और एपी में सम का फॉर्मूला क्या होता है, n by two A plus L. अगर लास्ट टर्म में पता है तो आप देखो A plus L one plus n minus one और अपॉन में टू। अब हमें यहाँ, हमें यहाँ पे क्या चाहिए था, एन चाहिए था, तो n total number of terms क्या है, एन माइनस वन है ना, तो एन माइनस वन, ठीक है। तो इस पूरे का सम होता है एन माइनस वन, इस वन से वन कैंसिल, तो ये हो जाता है n n minus one upon में टू, तो n n minus one upon में टू, ठीक है। तो पी हो जाएगा that is P equal to A raise to power n R raise to power n n minus one upon two. R, R क्या है, आर है सम ऑफ रेसिप्रोकल, मतलब इन सारे टर्म्स का रेसिप्रोकल का सम है। तो रेसिप्रोकल कैसे करते हैं, अगर वन है तो वन अपॉन ए कर दो, ये वन अपॉन ए आर हो जाएगा, ये हो जाएगा one upon A R square and up to so on, ये हो जाएगा one upon A R raise to power n minus one. अब आप देखो अग-, अगर आपने सीक्वेंस को रेसिप्रोकल कराया ना, बस आप फॉर्मूला लगा लो, क्या ही दिक्कत है, तो इसमें कोई दिक्कत नहीं होनी चाहिए आपको।
सम का फॉर्मूला होता है ना A into R raise to power N minus one upon R minus one. यहाँ पे आर क्या है, अब देखो ये तो जीपी में होगी, डेफिनेटली होगी। मैंने आपको प्रॉपर्टी पढ़ाई कि अगर कोई सीक्वेंस जीपी, अगर आप उसका रेसिप्रोकल भी कर दो ना, वो फिर भी जीपी में ही रहती है। ऐसा मैंने आपको प्रॉपर्टी में बताया था, अगर आपको याद हो तो। तो इसलिए ये तो जीपी में होने वाला है, वो तो हमें चेक करने की ज़रूरत नहीं है। अब देखो ए यहाँ पर फर्स्ट टर्म क्या है, फर्स्ट टर्म है वन अपॉन ए, आर क्या हो जाएगा, सेकेंड टर्म को फर्स्ट टर्म से डिवाइड करो, one upon A R upon में वन अपॉन ए, तो ए से ए कैंसिल होगा, पीछे वन अपॉन आर रह जाएगा। Number of terms, number of terms तो एन ही रहेंगे। अब देखो ये, ये टोटल कितने टर्म्स थे, एन टर्म्स है भैया। अब देखो ये एन टर्म्स है और इन्हीं का ना रेसिप्रोकल आपने करा है, कोई और एक्स्ट्रा टर्म का तो करे नहीं है ना, तो एन टर्म्स ही ना रहेंगे। तो ये हो जाएगा नंबर ऑफ टर्म्स तो एन हो गया। ए के जगह one upon A R raise to power N, R के जगह one upon R whole raise to power N minus one upon में one upon R minus one. तो ये हो जाएगा वन अपॉन ए, यहाँ पे आप एलसीएम ले लो, तो ये हो जाएगा one minus R raise to power N upon में R raise to power N upon one minus R upon में आर। ये कैसे कर लिया भैया आपने? अब देखो ना, अगर A upon B whole raise to power N रहे तो हम इसको लिख सकते हैं ना A raise to power N B raise to power N. One पर अगर आप यहाँ पे वन आ जाए तो one raise to power N one ही हो जाता है ना, तो ये पीछे क्या रह जाएगा, B raise to power N ही रह जाएगा। तो हमने यहाँ पे भी यही करा। अब देखो ये से ये कैंसिल हो जाए, तो वन अपॉन ए, अब देखो यहाँ से आपने माइनस कॉमन करा तो आर माइनस वन, यहाँ से भी आपने माइनस कॉमन करो तो ये हो जाएगा R raise to power N minus one, और इधर आ जाएगा one upon R raise to power N minus one. तो one upon A R raise to power N minus one R raise to power N minus one upon में आर माइनस वन, ठीक है। तो ये हो गया आर, ये हो गया आर, ये हो गया पी और ये हो गया एस, ठीक है। अब आप देखो आपको क्या प्रूफ करना है कि S upon R whole raise to power N equal to P square. हमें ये चीज़ प्रूफ करना है, तो आप एल एच एस ले लो और क्या ही कर सकते हो, S upon R whole raise to power N. तो एस है A upon r raise to power n minus one upon में r minus one upon one upon a r raise to power n minus one r raise to power n minus one upon में r minus one whole raise to power की पावर एन। अब देखो r raise to power n से r raise to power n cancel, r minus one से आर माइनस वन कैंसल, ये ऊपर चला जाएगा तो a square r raise to power n minus one whole की पावर एन, तो ये हो जाएगा a raise to power two n into a r raise to power n n minus one, ठीक है। अब आपको इसको किसके इक्वल प्रूफ करना है, पी स्क्वायर के, तो आप स्क्वायर कॉमन कर लो, ये हो जाएगा a raise to power n, यहाँ से स्क्वायर कॉमन करोगे तो एन माइनस वन अपॉन में टू, इस पूरे का हो जाएगा होल स्क्वायर, और ये पूरे की वैल्यू है पी, पी स्क्वायर, प्रूफ हो गया। अब देखो ना हमने यहाँ से टू मल्टीप्लाई होगा ना, पावर्स क्या होता है, अगर a raise to power m whole raise to power n रहे तो ऐसा हो जाता है ना a raise to power m n, मतलब पावर्स मल्टीप्लाई होते हैं, इन दोनों का पावर मल्टीप्लाई करोगे तो टू और टू कैंसिल, ये बचेगा, और इन दोनों मल्टीप्लाई करोगे तो टू एन रह जाएगा, ठीक है। तो इसलिए हम इस चीज़ को ऐसा लिख सकते हैं, और इस पूरे की वैल्यू पी थी तो पी स्क्वायर प्रूफ हो गया, ठीक है। तो आप देखो एक बार, नेक्स्ट एग्जाम्पल नंबर 20 है, if f is a function satisfying f of x plus y which is equal to f of x into f of y for all x y belongs to n such that f of 1 equal to 3 and summation x varies from 1 to n f of x equal to 120, find the value of n। हमें ना इस n की वैल्यू निकालनी है, ठीक है। अच्छा भैया ठीक है, तो f of one, f of 1 हमें पता है, अब देखो हमें क्या, हमें तो एन निकालना है ना। आप यहाँ पर आ जाओ, अभी इतना स्पेस रहने दो, यहाँ पर आओ। Summation x varies from one to n f of x which is equal to one twenty. अब देखो इसे हम समेशन या फिर सिग्मा जो भी कहना आप कह सकते हो, ठीक है। इसका मतलब होता है ना कि आप क्या करो, वैल्यू सब रिप्लेस करो, सम करो, वैल्यू रिप्लेस करो, सम करो। मैं बताता हूँ एक्स कहाँ से कहाँ वेरी कर रहा है। एक्स जो है one two three and up to so on n तक वेरी कर रहा है। तो आप एक बार एक्स को वन रिप्लेस करो, एफ ऑफ वन हो जाएगा, फिर प्लस, क्योंकि सम है ना तो प्लस, फिर टू रिप्लेस करा, फिर प्लस, फिर थ्री रिप्लेस करा and up to so on, फिर का क्या रिप्लेस करा, लास्ट में एन रिप्लेस करा। इसकी पूरी की वैल्यू वन ट्वेंटी है, हमें एन बताना है, ठीक है, ठीक है भैया। अब देखो हमें क्या दिया हुआ है, f of x plus y which is equal to f of x into f of y, ये चीज़ हमें दिया हुआ है। ऐसा इक्वेशन को ना जहाँ पे एफ फंक्शन आ जाए हम इसे फंक्शनल इक्वेशन कहते हैं। क्या कहते हैं, फंक्शनल इक्वेशन। लेकिन मैं यहाँ पे आप फंक्शनल इक्वेशन आपको नहीं पढ़ाने बैठ पढ़ाने वाला। फंक्शनल इक्वेशन अगर आपने पढ़ा हो तो ये डायरेक्टली आप यहाँ से बता सकते हो कि यहाँ से जो एफ ऑफ एक्स होता है वो ए रेस टू पावर एक्स होता है। यहाँ से जो एफ ऑफ एक्स मिलती है हमें वो a raise to power x मिलती है, अगर आपने पढ़ा हो फंक्शनल इक्वेशन तो। लेकिन नहीं पढ़ा तो कोई दिक्कत नहीं, मैं फिर भी आपको बताने की कोशिश करता हूँ। अब आप देखो आपको एफ ऑफ वन की वैल्यू दी हुई है, हमें ना एफ ऑफ वन दिया हुआ है। एफ ऑफ वन क्या है, थ्री, तो three. F of two, f of two कैसे, एफ ऑफ टू अब देखो मतलब अगर सम है ना तो हम उसे प्रोडक्ट में एक्सप्रेस कर सकते हैं, तो एफ ऑफ टू को हम लिख सकते हैं ना f of one plus one, और f of one plus one को हम ऐसा लिख सकते हैं ना एफ ऑफ इस, इस, इसकी मदद से f of one into f of one, one की वैल्यू है थ्री, एफ ऑफ वन की वैल्यू है थ्री जो कि बनेगा नाइन, तो एफ ऑफ टू की वैल्यू हो गई नाइन। फिर हमें चाहिए एफ ऑफ थ्री की वैल्यू। एफ ऑफ थ्री को हम थ्री को क्या लिख सकते हैं, एफ ऑफ वन प्लस में एफ ऑफ टू, मतलब f of one plus two लिख सकते हैं थ्री को। अब आप देखो f of one plus two को हम ऐसा लिख सकते हैं एफ ऑफ, अब देखो f of x plus y को हम लिख सकते हैं ना f of x plus f of y, f of one plus f of sorry f of one plus two को हम लिख सकते हैं ना f of one into f of two. F of one क्या है, एफ ऑफ वन है थ्री, एफ ऑफ टू है nine, which is equal to twenty seven and up to so on. ठीक है, इसी तरह से आप यहाँ पे इसको एन टर्म्स तक कर दो, n terms which is equal to one twenty. ठीक है, n terms which is equal to one twenty. N तो नहीं कर पाएंगे ना हम, एन कैसे निकालेंगे, नहीं निकाल पाएंगे, इसलिए आप एन को एन ही रहने दो।
अब आप देखो ध्यान से देखो, ये जो सीरीज है ना ये जीपी में, आप इन दोनों को डिवाइड करो, नाइन अपॉन थ्री, थ्री हो जाएगा, twenty seven upon nine, twenty seven upon nine, three हो जाएगा, हो जाएगा। तो आप देखो रेशियो सेम आ रहा है, तो अगर रेशियो सेम आए तो सीरीज किसमें हो जाता है, जीपी में हो जाता है। तो आप यहाँ पे जीपी का सम का फॉर्मूला लगा दो। जीपी का सम का फॉर्मूला क्या होता है, एस एन का फॉर्मूला होता है A R raise to power N minus one upon में आर माइनस वन। अब देखो ए क्या है, यहाँ पे मैं बता देता हूँ। अब देखो ए है वन, थ्री, आर, आर होता है कॉमन रेशियो, कॉमन रेशियो क्या आ रहा है थ्री, और number of terms, number of terms तो एन ही है, हमें नहीं पता तो एन ही रहने देंगे हम। तो ये हो जाएगा ए, ए है three, R raise to power N that is three raise to power N minus one upon में three minus one which is equal to one twenty. Three से इसको कैंसिल कर सकते हैं, फोर्टी हो जाएगा। तो ये हो जाएगा three raise to power N minus one upon में three minus one that is twenty which is equal to forty. तो ये हो जाएगा three raise to power N minus one, इस टू को इधर तो two into forty eighty, three raise to power N minus one which is equal to eighty, three raise to power N which is equal to eighty, इस वन को इधर शिफ्ट कराओ plus one, three raise to power N which is equal to eighty one. अब आप देखो इसको थ्री की पावर में क्या लिख सकते हो, आप एटी वन को लिख सकते हो थ्री की पावर फोर, तो ये हो जाएगा थ्री की power four. When bases are same power are equal, तो N which is equal to N की वैल्यू हमें निकालनी थी, एन की वैल्यू आ गई फोर। तो आप देख लो एक बार, फिर हम आगे बढ़ते हैं। और आप इसे डायरेक्टली भी कर सकते थे, अगर आपने फंक्शनल इक्वेशन पढ़ा हो तो आपने पढ़ा होगा कि F of X plus Y which is equal to, अगर F of X into F of Y रहे तो वो बेसिकली एफ ऑफ एक्स वहाँ पे क्या होता है, ए रेस टू पावर एक्स रहता है। पांच ही तो थे, पांच ही फंक्शनल इक्वेशन हमारे पास होते हैं, ठीक है। लेकिन खैर अभी हम फंक्शनल इक्वेशन तो नहीं पढ़ रहे हैं, इसलिए भी हम रहने देते हैं, इसलिए हम ऐसे कर लेंगे। नेक्स्ट एग्जाम्पल नंबर 21 है, a person writes a letter to four of his friend. मतलब एक पर्सन है, आप सपोज कर लो ये पर्सन है, दिस इज पर्सन, ठीक है। ये क्या करता है, चार लोगों को लेटर लिखता है। सपोज एक यहाँ पर है, एक यहाँ पर है, एक यहाँ पर है और एक कुछ यहाँ पर है, ठीक है। चार लोगों को इसने क्या करा, लेटर लिखा, लेटर लिखा, ठीक है।
He ask each one of them to copy the letter, और इसने हर को मतलब इससे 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 हर कोई से मतलब इन चारों लोगों से कहा कि mail to your different person, to four different person, your नहीं था फोर था, मतलब इनसे कहा कि आप जो है ना चार लोगों को मेल करो, तो ये भी चार लोगों को मेल करेगा, ये भी चार लोगों को मेल करेगा, इसी तरह से ये भी चार लोगों को मेल करेगा, ये भी चार लोगों को मेल करेगा, ठीक है। Different person with the instruction that they move the chain similarly. मतलब फिर ये जो है ना, अब देखो पहला एकदम मेन वो बोल, वो उसने चार लोगों को लेटर भेजा, अपने चार फ्रेंड्स को लेटर भेजा, और उसने कहा ना कि आप ना चार लोगों को लेटर भेजना, ठीक है। उन हर इन चारों से कहा कि आप अगले चार लोगों को लेटर भेजना और कहना कि वो भी चार लोगों को लेटर भेजे, ठीक है। तो ये भी इन चारों लोगों को लेटर भेजा, तो ये, ये कहेगा कि आप लोग भी अपने अपने चार लोगों को भेजो, तो इसको भेजा, ठीक है। इसी तरह से ये पैटर्न बढ़ते जाएगा। Similarly assuming that the chain is not broken, chain को ब्रोक, ब्रोक नहीं किया जा रहा है, वो एज इट इज चलते जा रहा है। Then that is cost 50 पैसे टू मेल वन लेटर, एक लेटर को भेजने का हमारे पास जो चार्ज है वो 50 पैसे है, 50 पैसे एक लेटर का charge to mail one letter. Find the amount spent on the stoppage the 8 set of letter is mailed. कितना अमाउंट स्पेंड हुआ उस जब 8 सेट ऑफ लेटर हो गया तो, ठीक है। अब देखो यहाँ पे हमें दो चीज़ समझनी, एक तो ये सेट ऑफ लेटर का मतलब मीनिंग क्या हुआ। अब देखो सेट ऑफ मीनिंग, सेट का मतलब है ना, अब देखो ये इस पर्सन ने ये जो पूरा हुआ complete, this is one set, कि इसने चार लोगों को लेटर भेजा। इसी तरह से इन चारों लोगों ने भी चार चार लोगों को लेटर भेजा, वो एक सेट हो गया, दिस इज वन सेट, ठीक है। तो इस पर्सन ने चार लोगों को भेजा होगा, इसी तरह से इस पर्सन ने भी चार लोगों को लेटर भेजा होगा, इस पर्सन ने भी चार लोगों को लेटर भेजा होगा, इस पर्सन ने भी चार को भेजा, ठीक है। तो इस तरह से ये मतलब ये जो है ना, ये एक सेट हुआ, ये एक सेट हुआ, एक सेट आप देखो एक सेट ये हो गया, एक सेट ये हो गया और एक सेट ये जो फर्दर आगे बढ़ रहा है, ठीक है।
तो आपको बताना है कि एट सेट में कितना अमाउंट लग गया। The amount spent on the postage when eight set of the letter is mailed. मतलब एट सेट ऑफ लेटर को मेल करने में कितना अमाउंट लगा हमें ये बताना है। तो आप देखो पहले वाले सेट में कितना अमाउंट लगा, पहले वाले ये फर्स्ट पर्सन ने पहले बस चार लोगों को लेटर सेंड करा था, तो amount, amount spent in first set, first set का अमाउंट था, इसने चार लोगों को मेल करा ना, और एक मेल का था फिफ्टी पैसे, और इसने कितने मेल करे चार, तो चार इंटू फिफ्टी पैसे, तो ये हो जाएंगे, हम इसको रुपीस में ही कन्वर्ट कर लेते तो फिफ्टी पैसे मतलब one by two rupee, one upon one by two rupees, ठीक है। मतलब एक लेटर को मेल करने का कितना लग रहा है, हाफ रुपी, ठीक है, रुपीस हाफ रुपीस लग रहा है ना। तो फर्स्ट सेट में कितने मेल हुए थे, एक दो तीन चार, चार मेल हुआ था, तो चार इंटू वन बाई टू। अब देखो ना, एक पेन का कॉस्ट अगर टेन रुपीज़, अगर हम टेन फाइव पेन बाई करेंगे तो रेट क्या हो जाएगा, five into ten that is fifty. ऐसा ही तो करा है, एक मेल का था हाफ रुपी, तो हमने चार मेल करे तो फोर इंटू हाफ तो हो जाएगा टू। इसी तरह से amount, amount spent in second set, second set में कितने अमाउंट, आप देखो ये चार लोग होंगे जो सेकेंड सेट में आएंगे, मतलब अब देखो इस पर्सन ने चार लोगों को लेटर भेजा, इस पर्सन ने भी चार भेजा, इस पर्सन ने भी चार भेजा, इस पर्सन ने भी चार भेजा, तो टोटल कितने लेटर्स मेल हुए। आप देखो एक पर्सन चार लेटर सेंड कर रहा है, ठीक है, एक पर्सन चार लेटर सेंड कर रहा है, और टोटल कितने पर्सन है, चार पर्सन है, तो four into four which is equal to, और फिर इंटू में हाफ, तो टोटल इतने लेटर्स मेल हुए ना, तो ये हो जाएगा एट, सॉरी टू, तो एट। ये कैसे कर लिया भाई आपने, तो आप देखो आप सिंपली भी कर सकते हो। तो कितने लेटर मेल, मेल हुए, one two three four five six seven eight nine ten eleven twelve thirteen fourteen fifteen sixteen, तो total sixteen into one by two eight हो गया। एक तो ये तरीका हो गया, ये तो बच्चों वाला तरीका हो गया ना। आप देखो एक पर्सन है वो कितने लेटर सेंड कर रहा है, चार, और टोटल कितने पर्सन थे, चार भैया, तो चार इंटू चार हो जाएगा, सिंपल, ठीक है। इसी तरह से amount spent in third set, तो थर्ड सेट में कितने अमाउंट स्पेंड, अब आप देखो इसमें थोड़ा सा ध्यान से करना आप। अब देखो इसमें क्या कर रहा है, एक पर्सन कितने लेटर को सेंड कर रहा है, 4 लेटर्स को, ठीक है। और इस पूरे में टोटल कितने पर्सन है, एक पर्सन जो है वो 4 लेटर को सेंड कर रहा है, ठीक है। एक पर्सन ने 4 लेटर को सेंड करा। और आप देखो इसी में 4 पर्सन है ना, 1 2 3 4, 4 पर्सन है। और इसी तरह के टोटल कितने सेट है, 4 सेट है। और इंटू में one by two this is equal to thirty two. आप देखो इसमें 3 4 कैसे है, मैं आप फिर से आपको एक्सप्लेन करने की कोशिश करता हूँ। आप देखो ये एक पर्सन कितने लेटर सेंड कर रहा है भैया, 4, तो एक 4 तो उसका आ गया, ठीक है। और इसी तरह से ये सिर्फ 1 पर्सन तो नहीं है, आप देखो इसी, इसी पूरे में, इस पूरे की हम बात कर रहे हैं तो यहाँ पे भी 4 लोग हैं, थोड़े टोटल कितने, 4 लोग हैं, तो 4। और ये पूरा सेट एक है क्या, आप देखो ये भी सेट तो पूरे कितने हैं, 1 2 3 4 सेट है ना, तो इसलिए इसके लिए भी एक 4, ठीक है। तो ध्यान देना है उस पर, और ना आप सिंपली गिन के भी कर सकते हो, वो तो फिर बच्चों वाली हो जाएगी ना, इसलिए थोड़ा सा ऐसे कर लेते हैं, ठीक है। बस अब आप इनको सम करना है, तो आप देखो सीरीज कैसी बन, सीक्वेंस क्या बन रही है, 2 8 32 and up to so on. हमें अमाउंट किसका निकालना है, amount spent in on when 8 set of letter is mailed. और आप देखो इसमें ना दो चीज़ें होती है, आपसे या तो 8 टर्म पूछ रहा हो या तो 8 मतलब 8 टर्म तक का सम पूछ रहा हो। तो यहाँ पे ना सम पूछा है, वो कैसे, आप ध्यान से पढ़ो इस लाइन को। Amount spent on the postage, postage, post is when 8 set of letter is mailed. मतलब 8 सेट ऑफ लेटर को जो है वो 8 सेट ऑफ लेटर को मेल किया गया, तो उस 8 सेटों में कितने अमाउंट खर्च हुए ये हमसे पूछा है, ठीक है। तो इन सारे का सम करके हमें बताना पड़ेगा, ठीक है। सिर्फ हमें ऐसा पूछता ना, what amount spent in the, in the 8 set of letter, तो फिर हम टर्म निकालते, लेकिन ऑन the postage पूछा है ना, तो इसलिए यहाँ पे हमें सम करना होगा। तो सम हो जाएगा, that mean that is sum of 8 term.
तो सम का फॉर्मूला क्या होता है, A R raise to power N minus one upon में आर माइनस वन। अब देखो ए है टू, यहीं पे कर देता हूँ, ए है टू, आर निकाल लो, आर क्या एट इन अपॉन में टू फोर, रिप्लेस कर दो यहाँ पर, A two R raise to power N, four raise to power N नहीं एन एट है ना, N eight minus one upon में फोर माइनस वन, तो ये हो जाएगा two into four raise to power eight. अब देखो four raise to power eight आप सॉल्व कर रहे हैं ना, इसको ऐसा कर लेना ना, two raise to power four raise to power eight को ऐसा ब्रेक कर लेना, four raise to power five, four raise to power three, four raise to power five हो जाएगा one thousand twenty four, four raise to power three हो जाएगा सिक्सटी फोर। दोनों को मल्टीप्लाई करना, वन थाउजेंड फोर इंटू में सिक्सटी फोर हो जाएगा sixteen nine four four तीन सिक्स सिक्स फाइव फाइव सिक्स, तो ये कुछ आएगा six five five three six minus one upon में थ्री, तो ये हो जाएगा टू इंटू ये हो जाएगा six five five three five upon में थ्री, इसको थ्री से कैंसिल कर लेना, ये हो जाएगा टू, फाइव को करोगे तो वन ही से देना पड़ेगा, twenty five that is will be eight, eight twenty, फिर फोर, फिर ट्वेल्व और फिर फाइव, तो ये कुछ हो जाएगा ऐसा। तो two into two one eight four five, तो ज़ीरो नाइन सिक्स थ्री फोर, ये कुछ ऐसा बन जाएगा। ठीक है, तो इतनी अमाउंट खर्च होंगी एट सेट ऑफ लेटर को मेल करने में। ठीक है, तो आप देख लो एक बार, फिर हम आगे बढ़ते हैं, मतलब आगे नहीं बढ़ते, ख़त्म हो गया एक्सरसाइज का एग्जाम्पल, तो आप देख लो एक बार।